हेलो बच्चों, क्या हाल चाल, कैसे हैं आप लोग? अच्छे हैं तो अच्छे रहिए, स्वस्थ रहिए, पढ़ते रहिए। आइए स्टार्ट करते हैं business Statistics सेकंड पेपर का MCQ क्वेश्चन। आपके लिए लाए हैं Business Statistics का सेकंड पेपर का ये MCQ 50 क्वेश्चन का, 50 क्वेश्चन का सीरीज है। तो जल्दी से तैयार हो जाइए और वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करना ना भूलिएगा और उसे शेयर करना भी ना भूलिएगा। तो आइए स्टार्ट करते हैं। सबसे फर्स्ट क्वेश्चन हमारा कह रहा है, ध्यान दीजिएगा कि जनसंख्या के संबंध में जन जनसंख्या से संबंध रखने वाले समंकों को कहते हैं। जनसंख्या से संबंध रखने वाले समंकों को क्या कहा जाता है? राष्ट्रीय समंक, जनसंख्या समंक, कृषि समंक के सभी। तो सही ऑप्शन क्या है? जनसंख्या से संबंध रखने वाले को क्या कहा जाता है? जनसंख्या समंक कहा जाता है। तो ऑप्शन बी हमारा सही है। दूसरा क्वेश्चन, एक चीज़ और मैं बता दूं, इसका अंग्रेजी वर्जन नहीं हो पाया है बाबू, आप लोग हिंदी वर्जन पढ़ के ही समझ लीजिएगा। तो सेकंड क्वेश्चन हमारा है कि जनसंख्या समंकों के माध्यम से पता लगाया जा सकता है किस चीज़ के बारे में? आर्थिक प्रगति, सामाजिक प्रगति, राजनीतिक प्रगति, उपयुक्त सभी। तो उपयुक्त सभी होगा, चारों ऑप्शन सही है। तीन नंबर हमारा क्वेश्चन कह रहा है कि सामान्यतः जनगणना है। सामान्यतः जनगणना क्या है? कि देश की जन <clears throat> सामान्य जनसंख्या का पता लगाना, देश की विशेष जनसंख्या का पता लगाना, सभी व्यक्तियों की गणना करना, उपरोक्त में से कोई नहीं। तो सही ऑप्शन है सी, इसका सभी व्यक्तियों की गणना करना, सभी व्यक्तियों की जानकारी करना ही कि कितने लोग हैं, किस टाइप के लोग हैं, वही हमारी जनगणना कहलाती है। चौथा नंबर क्वेश्चन है, वास्तव में जनगणना है। वास्तव में जनगणना क्या है? व्यक्तियों की संख्या, आर्थिक और सामाजिक स्थिति के संबंध में सूचना है, संकलन और प्रकाशन की संपूर्ण प्रक्रिया और उपरोक्त सभी। तो सही ऑप्शन है उपरोक्त सभी, चौथा ऑप्शन सही है। ठीक है, नोट करते जाइएगा बाबू, इसे बार बार याद कर लीजिएगा। जनसंख्या की विशेषता है, जनसंख्या की क्या विशेषता है? नियमितता है, सार्वभौमिकता है, युगपद है, उपरोक्त सभी है। तो सही ऑप्शन है आपका उपरोक्त सभी। ठीक है, आगे बढ़िए। छह नंबर क्वेश्चन है, जनगणना के संबंध में, जनगणना के संबंध में सही है। जनगणना के संबंध में क्या सही है, ध्यान दीजिएगा। पहला इसमें ऑप्शन दे रहा है, जनगणना नियमित रूप से निश्चित समय पर की जाती है, यह एक स्पष्ट रूप से परिभाषित क्षेत्र से संबंध रखती है। ए बी सी दोनों, इसमें से कोई नहीं। तो सही ऑप्शन क्या है? A B C, A B दोनों। ठीक ना। सातवां हमारा क्वेश्चन कह रहा है, जनगणना की पद्धति है तत्व सिद्ध विधि, विधि सिद्ध विधि, उपयुक्त दोनों, इनमें से कोई नहीं। तो सही ऑप्शन क्या है? बी, सी ऑप्शन है, ए और बी दोनों। ठीक है ना। अगला है, तथ्य सिद्ध प्रणाली को कहते हैं। तथ्य सिद्ध प्रणाली को क्या कहा जाता है, ध्यान दीजिएगा। एक रात्रि गणना, तिथि प्रणाली, ए बी दोनों, इनमें से कोई नहीं। तो सही ऑप्शन है ए बी दोनों। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा कि तथ्य सिद्ध पद्धति के दोष है। तथ्य सिद्ध पद्धति के क्या दोष है?
इसमें अधिक खर्च होता है, प्रगणकों की संख्या अधिक होती है, व्यक्तियों के छूटने की चिंता बनी रहती है, उपरोक्त सभी। तो सही ऑप्शन क्या है? उपरोक्त सभी, चारों सही, माने तीनों सही है ऊपर वाला। अगला है, भारतीय जनगणना के समंक है, जीवन समंक, जनगणना, तदर्थ जनांकी सर्वेक्षण, उपरोक्त सभी। तो इसमें से भी सही ऑप्शन है उपरोक्त सभी, ठीक ना। ये लगभग सभी जनगणना से रिलेटेड क्वेश्चन है, देख लीजिएगा। उन्नीस सौ इक्यावन में की गई जनगणना की विशेषता थी, क्या <clears throat> विशेषता थी? यह गृहस्थ आधार पर थी, यह स्थायी जनगणना अधिनियम के अंतर्गत थी, इसमें आर्थिक समस्याओं संबंधी तथ्यों का संग्रहण किया जाता है और उपरोक्त सभी। तो सही ऑप्शन है उपरोक्त सभी, तो ऑप्शन डी सही है। अगला है, उन्नीस सौ इकसठ की जनगणना की प्रमुख विशेषता थी, क्या थी? प्रशिक्षण, अनुसूचियां, व्यक्तिगत प्रगणन पर्ची, उपयुक्त सभी। तो ये सभी ऑप्शन सही होगा, ठीक है ना। टोटल क्वेश्चन ये जनगणना पर आधारित बनाया गया है, देख लीजिएगा, कोई दो चार क्वेश्चन मिल सकता है इसमें से। जनगणना के पूर्व जनसंख्या के वर्गीकरण का आधार माना जाता है, क्या आधार माना जाता है? आय को, आर्थिक स्वतंत्रता को, इनमें से, इनमें दोनों, इनमें से कोई नहीं। तो सही ऑप्शन है इनमें से दोनों। अगला है, जनसंख्या को दो भागों में विभक्त किया गया है, किस भाग में? कार्यशील, कार्यहीन, दोनों, इनमें से कोई नहीं। तो सही ऑप्शन है ऑप्शन सी, कार्यशील और कार्यहीन दोनों टाइप का, ठीक ना। अगला क्वेश्चन है आठवां, पंद्रह नंबर क्वेश्चन है कि संगठनात्मक स्तर व्यवस्था का स्तर है, संगठनात्मक व्यवस्था का स्तर क्या है? केंद्रीय स्तर, राज्य स्तर, जिला स्तर, उपयुक्त सभी। तो सही ऑप्शन है उपयुक्त सभी। इसमें मैक्सिमम क्वेश्चन सब उपयुक्त सभी ये वाला होगा। अगला है कि परिवार सूची में शामिल किया जाता है, क्या सूची में शामिल किया जाता है? जनसंख्या अभिलेख, आवास स्थिति अनुसूची, परिवार नियोजन अनुसूची, उपरोक्त सभी। तो सही ऑप्शन है उपरोक्त सभी। अगला क्वेश्चन है सत्रह नंबर, उन्नीस सौ इक्यासी की जनगणना किस पद, जनगणना में किस पद्धति का प्रयोग किया गया था? ध्यान दीजिएगा, तथ्य सिद्ध पद्धति, विधि सिद्ध पद्धति, विस्तृत तथ्य पद्धति, इनमें से कोई नहीं। तो सही ऑप्शन है सी, विस्तृत तथ्य पद्धति का प्रयोग किया गया था, ठीक ना। अठारह नंबर क्वेश्चन है, भारतीय जनगणना की कठिनाइयां एवं दोष बताइए। भारतीय जनगणना की कौन कौन सी कठिनाइयां हैं? तुलनीयता का अभाव है, सूचनाओं की शुद्धता का अभाव है, प्रगुणकों का प्रशिक्षण का अभाव है, उपरोक्त सभी। तो सही ऑप्शन है उपरोक्त सभी, ठीक ना। अगला क्वेश्चन हमारा है, अंतर्राष्ट्रीय अंतर्राष्ट्रीय खाद्य कृषि संगठन के अनुसार कृषि समंग है, समंक है, क्या समंक है? मूलभूत कृषि समंक, कृषि समंक विशेष, विस्तृत अर्थ में कृषि समंक, उपरोक्त सभी। तो सही ऑप्शन है उपरोक्त सभी, ऑप्शन डी सही है, ठीक ना। अगला है, कृषि समंक है, कृषि समंक क्या है? क्षेत्रफल समंक, कृषिगत उपज समंक, फसल अनुमान, उपयुक्त सभी। तो उपयुक्त सभी सही है, ठीक ना।
अगला बढ़िए, अगला है भारत में क्षेत्रफल संबंधी समंक की श्रृंखला है। भारत में क्षेत्रफल संबंधी समंक की क्या श्रृंखला है? राजकीय श्रृंखला, राष्ट्रीय प्रतिदर्श सर्वेक्षण श्रृंखला, उपयोग दोनों, इनमें से कोई नहीं। तो सही ऑप्शन है उपयुक्त दोनों, अर्थात सी ऑप्शन सही है। अगला एक स्टेटमेंट दिया है, प्रसामान्य उपज औसत उपज से भिन्न है, यह औसत से ऊपर होती है और औसत से अधिक उपज होने की प्रत्याशा व्यक्त करती है। यह शब्द कहाँ के द्वारा दिया गया था? अमेरिका कृषि विभाग द्वारा, भारतीय कृषि विभाग द्वारा, रूस कृषि विभाग द्वारा, उपयुक्त सभी के द्वारा। तो सही ऑप्शन है अमेरिका कृषि विभाग द्वारा, ऑप्शन ए सही है। तेईस नंबर क्वेश्चन करता है, कह रहा है कि भारत की प्रमुख फसलें कौन कौन सी है? खाद्यान्न, दालें, रेशेदार, ये सभी, तो ये सभी सही है, ठीक ना। ये ध्यान दीजिएगा, आप लोग के बुक में एक कृषि समंक का चैप्टर दिया है भारतीय सांख्यिकी, ये उससे रिलेटेड क्वेश्चन है। कृषि संगणना तथ्यों के संबंध में कौन सी सूचनाएँ एकत्रित संकलित की जाती हैं? कौन सी सूचनाएँ एकत्रित की जाती है? ध्यान दीजिएगा, कृषि जोतों के आकार एवं संरचना, भू उपयोग संबंधी समंक, सिंचाई व्यवस्था, उपरोक्त सभी। तो सही ऑप्शन है उपरोक्त सभी, ऑप्शन डी सही है। पच्चीस नंबर क्वेश्चन हमारा कह रहा है भारतीय कृषि समंक व्यवस्था में प्राथमिक सूचनाएँ प्राप्त होती है किसके द्वारा? लेखपाल द्वारा, तहसीलदार द्वारा, न्यायाधीश द्वारा, उपयुक्त सभी। तो लेखपाल के द्वारा होता है, ऑप्शन ए सही है। छब्बीस नंबर क्वेश्चन कह रहा है कि कृषि समंक के सामान्य दोष है। कृषि समंक के कौन कौन से दोष हैं? परिभाषा, प्रविधि एवं वर्गीकरण में असमानता, दोषपूर्ण सारणी एवं विधान, दोषपूर्ण प्राथमिक, प्राथमिक प्रतिवेदन एजेंसी, उपरोक्त सभी। तो सही ऑप्शन है उपरोक्त सभी। अगला दिया है कि पर्यवेक्षण अधिकारी कृषि समंकों के प्रति उदासीन बने रहते हैं क्योंकि इसके पीछे रीजन दिया है। क्या रीजन है? अधिकारी सामग्री संग्रहण के कार्य में प्रशिक्षित नहीं होते हैं, प्रशासकीय कार्यों में अवकाश नहीं मिल पाता है, उपयुक्त दोनों, इनमें से कोई नहीं। तो सही ऑप्शन है उपयुक्त दोनों। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं हम। अट्ठाईस नंबर, बाउले रॉबर्टसन समिति के अनुसार कृषि समंकों के दोषों को दूर किया जा सकता है यदि एक बाउले रॉबर्टसन समिति बनी थी, उसमें कृषि समंकों के दोषों को दूर करने के उपाय बताए गए थे, यदि ऐसा किया जाए तो कैसा किया जाए? निदर्शन के आधार पर सर्वेक्षण का निरीक्षण किया जाए, समंकों के प्रकाशन में विलंब न हो, सभी समस्याओं का सर्वेक्षण कार्य किया जाए, उपरोक्त सभी। तो सही ऑप्शन है उपरोक्त सभी। अगला क्वेश्चन दे रहा है उनतीस नंबर कि किसी देश की औद्योगिक प्रगति उस देश के सर्वांगीण विकास का द्योतक है, लेकिन इस प्रगति का मूल्यांकन औद्योगिक समंकों के माध्यम से किया जा सकता है। ये शब्द किसके द्वारा दिए गए? एक स्टेटमेंट है, ये किसके द्वारा दिया गया? भारतीय योजना आयोग, औद्योगिक समंक अधिनियम, औद्योगिक समंक निदेशालय, उपयुक्त में से कोई नहीं। तो सही ऑप्शन है भारतीय योजना आयोग के द्वारा ये स्टेटमेंट दिया गया है। क्योंकि वर्तमान में योजना आयोग नहीं है, अब नीति आयोग बन गया है, ठीक ना। औद्योगिक समंकों के अंतर्गत सम्मिलित किया जाता है। क्या सम्मिलित किया जाता है? क्षेत्रीय विभाजन, विनियोजित पूंजी, उत्पादन लागत, उपयुक्त सभी। तो सही ऑप्शन है उपयुक्त सभी। अगला क्वेश्चन है हमारा, इस औद्योगिक समंक के विधिवत संकलन का कार्य प्रारंभ हुआ। औद्योगिक समंकों के विधिवत संकलन का कार्य कब से प्रारंभ हुआ था? 1930, 1940, 1942, 1945। तो सही ऑप्शन है 1942, ठीक ना। तो ऑप्शन सी सही है। इसी से रिलेटेड एक और क्वेश्चन है, यदि शक्ति का प्रयोग करने वाली औद्योगिक संस्था है तो अधिकतम कितने श्रमिक होने चाहिए? तो 8 श्रमिक, 10 श्रमिक, 12, 14। तो सही ऑप्शन है 10 श्रमिक होने चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि किस, किसी भी औद्योगिक संस्था में अधिकतम कितने श्रमिक हो सकते हैं? तो कितने हो सकते हैं? 10, 15, 20, 25। तो ये 20 हो सकते हैं। अगला बढ़िए, केंद्रीय स्तर पर किसकी स्थापना की गई है? औद्योगिक समंक अधिनियम की, औद्योगिक समंक निदेशालय की, उपयुक्त दोनों की, इनमें से कोई नहीं। तो सही ऑप्शन है औद्योगिक समंक निदेशालय की स्थापना केंद्रीय स्तर पर की गई है। ऑप्शन बी सही था। औद्योगिक समंक निदेशालय की स्थापना कब हुई? 1940, 42, 45, 50। तो सही ऑप्शन है 1945 में की गई थी। तो ऑप्शन सी सही। सन 1930 में पास किया गया। क्या पास किया गया? ध्यान दीजिएगा, सन 1930 में पास किया गया। क्या पास किया गया था? औद्योगिक समंक अधिनियम, उद्योगों का वार्षिक सर्वेक्षण और समंक संकलन अधिनियम, उपयोग सभी। तो सही में किया गया था। समंक संकलन अधिनियम को 1930 में पास किया गया था। सैंतीस नंबर क्वेश्चन को आ रहा है, उद्योगों का वार्षिक वार्षिक सर्वेक्षण किया जाता है। उद्योगों का वार्षिक सर्वेक्षण कब किया जाता है? 1940, 50, 1960, 1970। तो सही ऑप्शन है 1960, ठीक ना। अगला है, औद्योगिक समंक के खंड है। क्या है? सामान्य सूचना, पूंजी संरचना, कच्ची सामग्री, उपयुक्त सभी। तो सही ऑप्शन है उपयुक्त सभी, ऑप्शन डी सही है, ठीक है। अगला है, शक्ति में सम्मिलित है गैस, बिजली, कोयला, ईंधन कोयला, पानी, उपयुक्त सभी। तो सब सही है, शक्ति में सब सारे चीज़ों को शामिल किया गया। अगला कह रहा है पूंजी संरचना से अभिप्राय है। पूंजी संरचना से क्या अभिप्राय है? प्रदत्त पूंजी, उत्पादक पूंजी, चालू पूंजी, उपयुक्त सभी। तो सब सही है, ठीक है। अगला बढ़िए, केंद्रीय सांख्यिकी संगठन सांख्यिकी सामग्री की जांच के पश्चात प्रकाशन किया करता है। किस अनुसार प्रकाशन करता है? राज्य अनुसार करता है, उद्योगानुसार करता है, स्वामित्व के आधार पर करता है कि उपयुक्त सभी के द्वारा। तो उपयुक्त सभी ऑप्शन सही होगा। अगला है, औद्योगिक संगणना के दोष हैं। औद्योगिक संगणना के क्या दोष है? प्रयुक्त शब्दावली की भाषा में त्रुटि, सार्वजनिक कारखानों के लिए अनुपयुक्त, समंक संकलन क्षेत्र समिति, उपरोक्त सभी। तो उपरोक्त सभी।
अगला है, एक निर्माणी उद्योग का प्रतिदर्श सर्वेक्षण के खंड है, क्या है? पूंजी संरचना, रोजगार दशा व मजदूरी, उत्पादन की मात्रा, उपरोक्त सभी। तो सही ऑप्शन है उपरोक्त सभी, ठीक है ना। अगला, वार्षिक सर्वेक्षण के अंतर्गत जांच की जाती है किस चीज की? संगणना क्षेत्र, प्रतिदर्श क्षेत्र, उपयुक्त दोनों, इनमें से कोई नहीं। तो सही है उपयुक्त दोनों। अगला बढ़िए बढ़िए पैंतालीस नंबर क्वेश्चन, औद्योगिक समंक सूचकांक है। औद्योगिक समंक सूचकांक किस टाइप का है? औद्योगिक उत्पादन सूचकांक, औद्योगिक लाभ सूचकांक, औद्योगिक क्रियाओं का सूचकांक, उपयुक्त सभी। तो सही ऑप्शन है पैंतालीस का उपयुक्त सभी। अगला भारतीय अगला है भारतीय सांख्यिकी के सामान्य दोष हैं, क्या दोष हैं? अपर्याप्तता, अशुद्धता, समिति व्याप्ति, उपयुक्त सभी। तो सही है उपयुक्त सभी, ठीक है, ठीक। अगला क्वेश्चन ध्यान दीजिएगा। अगला क्वेश्चन में हमारा कह रहा है कि यदि, ध्यान दीजिए, यदि x के मान में वृद्धि होने पर सहसंबंध ऋणात्मक हो, x के मान में वृद्धि होने पर यदि सहसंबंध ऋणात्मक हो तो ऐसी दशा में क्या होता है? X के मान में वृद्धि होगी, y का मान अपरिवर्तित रहेगा, y के मान में कमी होगी, उपरोक्त में से कोई नहीं। तो सही ऑप्शन है सी, y के मान में कमी होगी, ठीक है। अगला है, चक्रीय परीक्षण को संतुष्ट करता है। चक्रीय परीक्षण को क्या संतुष्ट करता है? फीसर का सूचकांक, पासे का सूचकांक, लेस्पीरे का सूचकांक, इनमें से कोई नहीं। तो सही है कौन सा? इनमें से कोई नहीं, क्योंकि फीसर का सूचकांक समय उत्क्राम्यता परीक्षण और तत्उत्क्राम्यता परीक्षण को संतुष्ट करता है। उनचास नंबर क्वेश्चन का रहा है, निम्न व्यक्तियों में से कौन सा सूचकांक के क्षेत्र से संबंधित नहीं है? बाउले, मार्शल, इरविन, रोनाल्ड फीसर। तो बताइए इसमें से कौन नहीं है? सोचिए। रोनाल्ड जो फीसर है ये इससे संबंधित नहीं है, क्योंकि बाउले, मार्शल और फीसर तक संबंधित है ये, तो ये नहीं क्वेश्चन पूछा है, इसलिए रोनाल्ड फीसर होगा। और पचास नंबर क्वेश्चन का रहा है, केंद्रीय सांख्यिकी संगठन का प्रकाशन कौन करता है? कौन सा है केंद्रीय सांख्यिकी संगठन का प्रकाशन कौन सा है? भारतीय श्रम बुक, उद्योगों का वार्षिक सर्वेक्षण, भारत के श्रम संघ, उपयुक्त में से कोई नहीं। तो ये हमारा हो जाएगा उद्योगों का वार्षिक सर्वेक्षण। तो इस तरह ये 50 क्वेश्चन आपका कंप्लीट हुआ। ये वीडियो हमारा कैसा लगा लाइक और कमेंट के माध्यम से ज़रूर बताइएगा और इसे नोट कर लीजिएगा, बार-बार आप तैयार कर लीजिएगा।
ताकि तैयार कर लेंगे तो आपके लिए कुछ क्वेश्चन फ़ायदेमंद रहेगा। ये भी ध्यान दीजिएगा, इस वीडियो में मैक्सिमम क्वेश्चन जनसंख्या अर्थात जनगणना या भारतीय सांख्यिकी संगठन से लिया गया है, इसलिए तैयार कर लीजिएगा, क्योंकि एक बार और मैं बता दे रहा हूँ, business Statistics के सेकंड पेपर में मोस्टली क्वेश्चन आपके कोरिलेशन से, टाइम सीरीज से और इंडेक्स नंबर से पूछे जा सकते हैं, क्योंकि वही सिलेबस में दिया गया। ठीक है, फिर <clears throat> next video के लिए इंतज़ार करिए, फिर बहुत जल्दी ही मिलते हैं, तब तक के लिए बाय।